तो हेलो सत श्री अकाल, नमस्कार, मेरा नाम है प्रेम पांडे और आप देख रहे हैं Educational Hix. कैसे हो यार आप सब? Let me know in the comment section. By the way, आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ के साइंस का चैप्टर नंबर टू यानी Acids, Bases और Salts पढ़ने वाले हैं। हमने इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी आपके लिए अपलोड कर रखा है। अब तुम पूछोगे भैया क्या अलग है फर्स्ट पार्ट में, तो भाई साहब ये, ये सारी चीजें जो इंट्रोडक्शन देख रहे हो आप, हमने Animated एक्टिविटीज, Animated वीडियोस के साथ फर्स्ट पार्ट डाला हुआ है। ये सब कुछ, ये जो प्रैक्टिकल एक्टिविटीज हैं ये भी आपको उसमें देखने को मिल जाएँगी। ये ऑब्जर्वेशन टेबल देख रहे हो, ये भी उसमें देखने को मिल जाएगा। एक्टिविटी नंबर टू पॉइंट टू ये भी हमने एनिमेशन के थ्रू आपको समझाया है। मतलब फर्स्ट पार्ट में हमने ये सारे टॉपिक्स कवर करके रखे हैं। सो सेकेंड पार्ट कहां से स्टार्ट करना है? हमें स्टार्ट करना है आज के टॉपिक, टॉपिक नंबर टू पॉइंट वन पॉइंट फोर से। और इस टॉपिक में हम पढ़ रहे होंगे कि भाई साहब Acids और Bases ये एक दूसरे के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं। हमने ऊपर जिन भी टॉपिक्स को पढ़ा उसमें हमने ये पढ़ा कि Acids के साथ अलग-अलग चीजें कैसे रिएक्ट करती हैं। हमने Acids के साथ मेटल्स को रिएक्ट करवाया, हमने Acids के साथ नॉन मेटल्स को रिएक्ट करवाया। अब बारी आ चुकी है कि Acids के साथ बेसिस का रिएक्शन करवाने का। आइए देखते हैं कि एसिड और बेस को एक दूसरे में मिलाने से एक्चुअली होता क्या है, और ये देखेंगे हम Animated एक्टिविटी, एक्टिविटी नंबर टू पॉइंट सिक्स से। एक्टिविटी नंबर टू पॉइंट सिक्स, और इस एक्टिविटी को करने के लिए कुछ ऐसा सेटअप हमने लगा कर रखा हुआ है। ये जो चीज आप देख पा रहे हो ये है टेस्ट ट्यूब, और इस टेस्ट ट्यूब में हमने थोड़ा सा एक लिक्विड लिया हुआ है। ये कौन सा लिक्विड है पता है? ये है डाइल्यूट NaOH सॉल्यूशन, यानी थोड़ा सा बेस हमने पहले से ही टेस्ट ट्यूब में डाल रखा है। अब देखो क्या-क्या होता है भाई साहब। इस बेस के अंदर हमें क्या करना है, इस बेस के अंदर हमें मिलाना है फेनोफैथलीन सॉल्यूशन। ये देख रहे हो, बूंद बूंद हम फेनोफैथलीन सॉल्यूशन इसमें मिला रहे हैं। एक चीज देखोगे आप, जैसे ही हमने फेनोफैथलीन सॉल्यूशन मिलाया, ये जो मिक्सचर है ये पिंक कलर का हो जाता है। अच्छा, ऐसा क्यों हुआ पता है आपको? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि भाई साहब ये जो फेनोफैथलीन सॉल्यूशन है ना, फेनोफैथलीन ये एक कलरलेस वीक एसिड है, और जब इसको हम एक स्ट्रॉन्ग बेस के साथ मिक्स करते हैं तो बेस का इफेक्ट ज्यादा हो जाता है और ये पूरा जो मिक्सचर है ये पिंक कलर में कन्वर्ट हो जाता है। अगर आम भाषा में कहें तो NaOH ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है। अब जब इसको हम फेनोफैथलीन के साथ मिलाते हैं, फेनोफैथलीन के साथ मिलाते हैं तो NaOH तो स्ट्रांग है और ये फेनोफैथलीन वीक है। वैसे तो फेनोफैथलीन का कोई भी कलर नहीं होता, लेकिन जब उसको हम बेस के साथ मिलाते हैं वो पिंक कलर में कन्वर्ट हो जाता है। और क्यों कन्वर्ट होता है? क्योंकि यहाँ पर बेस का इफेक्ट ज्यादा होता है। ठीक है, सिंपल सी चीज थी, आई थिंक आपको समझ में आ गई होगी। आइए आगे बढ़ते देखते हैं। अच्छा, हमने अब तक देखा कि ये पिंक इसलिए हुआ क्योंकि हम, हमारा जो बेस था वो स्ट्रॉन्ग बेस था, यानी बेस का इफेक्ट ज्यादा था। अब इस पिंक को हटाने के लिए क्या हम एसिड मिला सकते हैं क्या? आइए मिलाकर देखते हैं। हमने मिलाया डाइल्यूट HCl solution. जैसे ही हमने डाइल्यूट HCl solution मिलाया, भाई साहब ये जो मिक्सचर है ये अगेन पिंक कलर गायब हो जाता है, कलरलेस हो जाता है। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि when HCl is added to the mixture, it reacts with base and neutralization reaction occurs. So pink color disappears. इसके पहले हमने देखा कि हमारा ये जो मिक्सचर था ये किस कलर का था? ये पिंक कलर का था। और पिंक कलर का क्यों था? क्योंकि हमने स्ट्रॉन्ग बेस का इस्तेमाल किया था, यानी बेस का जो मात्रा है वो इस मिक्सचर में ज्यादा था। अब इस बेस की मात्रा को खत्म करने के लिए हमने HCl मिलाया। HCl ने बेस के इफेक्ट को खत्म कर दिया और न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हुआ इसके अंदर, जिसकी वजह से पिंक कलर गायब हो गया है। अच्छा, तो क्या ये पिंक कलर वापस आ, आ सकता है अगर हम फिर से बेस मिलाएँ तो? क्या ऐसा कुछ हो सकता है? आइए इस मिक्सचर में एक बार दोबारा बेस डालकर देखते हैं। इस बार हम NaOH solution को और मिला रहे हैं। आप जैसे ही NaOH solution को इस मिक्सचर में डालोगे, आप देखोगे पिंक कलर दोबारा आ गया। क्या हुआ भाई साहब इसमें? इसमें यह हुआ कि when NaOH base is added in the mixture, its amount in the mixture increases. अभी पिछले, पिछले स्लाइड तक हमने देखा था कि पिंक कलर को एसिड ने गायब कर दिया था और न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हुआ। अब एसिड का इफेक्ट ज्यादा था अभी तक, अब क्या किया हमने, थोड़ा और बेस मिला दिया। थोड़ा और बेस मिलाया तो बेस जो है वो एसिड से ज्यादा हो गया और वापस पिंक कलर हमारे पास हमें मिल जाता है। तो यही लिखा है कि जब हमने बेस को मिलाया तो इस मिक्सचर में बेस की जो अमाउंट है वो ज्यादा हो जाता है, जिससे क्या होता है, हमारे एसिड का इफेक्ट कम हो जाता है, कैंसल आउट हो जाता है और पिंक कलर फेनोफैथलीन सोल्यूशन का वो हमें दोबारा दिखने लगता है। तो इस पूरे एक्टिविटी में भाई साहब हमने एक बहुत ही सिंपल सी चीज समझी। हमने समझा कि जहाँ पर बेस का इफेक्ट ज्यादा हो तो इसमें एसिड को डालकर इस इफेक्ट को न्यूट्रलाइज किया जा सकता है, और अगर कहीं एसिड का इफेक्ट ज्यादा हो तो इस एसिड में अगर हम बेस डाल दें तो इस एसिड के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज किया जा सकता है। तो बहुत ही सिंपल सी चीज थी जो इस एक्टिविटी से हमें सीखनी थी। आइए वापस बुक की तरफ चलते हैं।
अब इस एक्टिविटी से तुमने क्या सीखा वो लिखा हुआ है नीचे। देखो लिखा है कि भाई साहब in the above activity we have observe that the effect of a base is nullified by an acid and vice versa. इस एक्टिविटी में हमने एक चीज देखी जो मैंने आपको पहले भी बता दिया है। हमने देखा कि बेस के इफेक्ट को अगर कम करना है तो हमने एसिड मिलाया, और ऐसे ही एसिड के इफेक्ट को कम करना था तो हमने बेस मिलाया। मतलब जो बेस होता है इसके इफेक्ट को नलीफाई करने के लिए, खत्म करने के लिए हम एसिड मिलाते हैं, और एसिड के इफेक्ट को नलीफाई करने के लिए हम बेस मिलाते हैं। ठीक है। अच्छा, ये जो हमने ऊपर के, अ, ये जो हमने केमिकल रिएक्शन किया, इसमें कौन-कौन से केमिकल्स के बीच में रिएक्शन हो रहा है और इस केमिकल रिएक्शन को तुम कैसे लिख सकते हो वो यहां पर दिया गया है। भाई साहब देख लो, बहुत ध्यान से देख लो क्या दिया है। हमने सबसे पहले NaOH solution लिया था, सबसे पहले टेस्ट ट्यूब में हमने NaOH solution ही डाला था। अच्छा, इस बेस के अंदर हमने मिलाया एक एसिड यानी HCl, तो हमने लिया एक बेस और एक एसिड, इन दोनों को मिलाया तो क्या हुआ, सॉल्ट बनता है NaCl, और साथ-साथ में वाटर भी रिलीज होता है। तो क्या सर सभी बेस और सभी Acids को एक दूसरे में रिएक्ट कराने पर सेम रिजल्ट आएगा? बिल्कुल सही रास्ते पर हो मेरे दोस्त। देखो लिखा भी गया है कि the reaction between an acid and base to give a salt and water is known as neutralization reaction. यानी NaOH ही नहीं, HCl ही नहीं मेरे दोस्त, दुनिया का कोई भी बेस ले लो आप, दुनिया का कोई भी एसिड ले लो, जब आप उनको मिलाओगे तो वो सॉल्ट प्रोड्यूस करेगा, हमेशा NaCl produce नहीं करेगा। यहां पर बेस Na था इसलिए इसने NaCl produce किया। भाई साहब बेस जिसका होगा उसका सॉल्ट रिलीज हो जाएगा यहां पर, यानी बेस और एसिड को मिलाने पर सॉल्ट मिलता है, सॉल्ट के साथ साथ हमें वाटर भी मिलता है। ऐसे रिएक्शन को हम न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं। इस चीज को हमेशा याद रखना। जो जनरल फॉर्मूला है इस रिएक्शन का वो कुछ ऐसा दिखता है कि अगर हम बेस में एसिड को मिलाते हैं तो इससे हमें सॉल्ट मिलता है और सॉल्ट सॉल्ट के साथ साथ हमें वाटर भी मिल जाता है। तो ये रिएक्शन किस चीज का था? ये रिएक्शन था Acids और Bases के बीच में, जो बहुत ही आसान। Moving to the next topic of the chapter, topic number 2.1.5, और इस टॉपिक में हम एज यूजुअल Acids का ही रिएक्शन करा रहे होंगे, लेकिन मेटालिक ऑक्साइड्स के साथ। इस चैप्टर में हमने एसिड का रिएक्शन अलग-अलग चीजों के साथ कराया, हमने Bases के साथ कराया, हमने मेटल्स के साथ कराया। अब बारी आ चुकी है Acids का रिएक्शन मेटालिक ऑक्साइड से कराने का। मेटालिक ऑक्साइड क्या होते हैं? मेटल के ऑक्साइड्स को मेटालिक ऑक्साइड्स कहते हैं। जैसे मेटल हो गया हमारा फेरस, और फेरस ऑक्साइड जो बनता है ये एक तरीके का मेटालिक ऑक्साइड हो गया। ऐसे ही कॉपर है, कॉपर है हमारा मेटल, और कॉपर ऑक्साइड जो बनता है ये भी हमारा एक तरीके का मेटालिक ऑक्साइड है। अब हम इस एक्टिविटी में सीखेंगे कि अगर मेटालिक ऑक्साइड्स को Acids के साथ मिला दिया जाए तो क्या जादुई रिएक्शन देखने को मिलेगा, और इस चीज को समझेंगे हम एनिमेशन के थ्रू। तो आइए ले चलते हैं आपको एक्टिविटी नंबर 2.7 पर और एनिमेशन से समझाते हैं कि मेटालिक ऑक्साइड्स को एसिड के साथ रिएक्ट करवाने पर क्या होता है। सो एक्टिविटी नंबर 2.7 और इस एक्टिविटी को करने के लिए हमने लिया है एक कोनिकल फ्लास्क, जैसे आप देख पा रहे हो, और इस कोनिकल फ्लास्क के अंदर ये जो ब्राउन कलर की चीज आप देख पा रहे हो, ये जो ब्राउन कलर का पाउडर देख रहे हो, ये कुछ और नहीं है, ये है हमारा कॉपर का ऑक्साइड, यानी हमने मेटालिक ऑक्साइड ले रखा है। अब मेटालिक ऑक्साइड का रिएक्शन कराना है एसिड के साथ, तो हमें एसिड भी लेना पड़ेगा। हमने HCl solution को धीरे-धीरे इस कॉपर ऑक्साइड में मिलाना स्टार्ट कर दिया है। अब आप देखते रहना कि कैसा रिएक्शन होता है एसिड और इस कॉपर ऑक्साइड के बीच में। जैसे ही हमने यहां पर एसिड मिलाया, कॉपर ऑक्साइड और एसिड के बीच में रिएक्शन होता है और कुछ ब्लू और ग्रीन कलर का सॉल्यूशन हमारे सामने दिख जाता है। ये जो ब्लू ग्रीन का सॉल्यूशन है ये कुछ और नहीं है, ये उसी मेटल यानी कॉपर हमने मिलाया था, कॉपर का सॉल्ट है यानी CuCl2। तो भाई साहब अगर हम एसिड को मेटेलिक ऑक्साइड के साथ मिलाते हैं तो उसी मेटल का सॉल्ट मिल जाता है। सॉल्ट मिलने के साथ साथ वाटर यानी H2O भी हमें लिक्विड के फॉर्म में मिलता है। तो ये चीज याद रहेगा कि अगर कभी भी एसिड को हम मेटेलिक ऑक्साइड्स के साथ रिएक्ट करवाते हैं, मेटेलिक ऑक्साइड्स के साथ, तो हमें उसी मेटल का क्या मिलता है, सॉल्ट मिलता है, साथ साथ में हमें क्या मिल जाता है, वाटर मिल जाता है। तो इस चीज को बुक में और डिटेल में पढ़ते हैं। इस दिए गए एक्टिविटी से हमने क्या सीखा वो नीचे दिया गया है। कह रहा है कि भाई you will notice that the colour of the solution becomes blue green and the copper oxide dissolves. हमने देखा कि भाई जो कॉपर ऑक्साइड हमने लिया था, जैसे ही हमने HCl को मिलाया, ये कॉपर ऑक्साइड डिसॉल्व हो गया HCl के अंदर, घुल गया और हमें एक ब्लू ग्रीन कलर का सॉल्यूशन देखने को मिला। ये ब्लू ग्रीन कलर का सॉल्यूशन क्या था? The blue green colour of the solution is due to the formation of copper chloride. मैंने बताया था ना कि मेटल का सॉल्ट मिल जाता है, क्लोराइड मतलब सॉल्ट होता है, कॉपर का क्लोराइड यानी कॉपर का सॉल्ट। तो भाई जो ब्लू ग्रीन कलर का ये जो सोल्यूशन हमने दिखा है, हमारे सामने निकल कर आया था, वो कुछ और नहीं था, वो था कॉपर का क्लोराइड। और जो जनरल रिएक्शन है, यानी दुनिया के किसी भी मेटल ऑक्साइड को अगर तुम एसिड के साथ मिलाते हो तो रिजल्ट हमें यही मिलेगा, हमें उस मेटल का सॉल्ट मिलेगा और साथ-साथ में वाटर भी देखने को मिलेगा, है ना। देखो अभी आगे और क्या लिखा हुआ है ये भी हम देख लेते हैं। लिखा है कि now write and balance the equation for the above reaction. ऊपर दिए गए एक्टिविटी में कौन सा केमिकल रिएक्शन हुआ मेरे दोस्त? हमने लिया था कॉपर ऑक्साइड यानी CuO। कॉपर ऑक्साइड में हमने मिलाया HCl।
HCl। अच्छा, एसिड था और मेटेलिक ऑक्साइड, इन दोनों को मिलाया तो हमें क्या मिला? कॉपर का क्लोराइड मिला, यानी CuCl2 मिला, और साथ-साथ में वाटर भी हमें मिलता है, यानी H2O। तो भाई यहाँ पर लिखा है कि आपको केमिकल इक्वेशन लिखना है जो ऊपर एक्टिविटी में हुआ, तो ये है वो केमिकल रिएक्शन जो ऊपर एक्टिविटी में हमने देखा। Since metallic oxides reacts with acids to give salts and water, similar to the reaction of a base with an acid. अच्छा, तुमने अगर ध्यान दिया होगा, इसके पहले वाले टॉपिक में हमने एसिड और बेस के बीच में रिएक्शन पढ़ा था, ठीक है। एसिड और बेस के रिएक्शन में हमें क्या मिलता है? हमें सेम सॉल्ट मिलता है प्लस वाटर मिलता है, और सेम बिल्कुल मेटेलिक ऑक्साइड और एसिड के रिएक्शन में मिलता है। तो क्या हम इस मेटेलिक ऑक्साइड को बेस मान सकते हैं क्या? क्यों? क्योंकि भाई एसिड तो हमारे पास पहले से ही है, तो बचा बेस वाला ही ना, तभी तो सॉल्ट दे रहा है, तभी तो वाटर दे रहा है। तो अब हम दुनिया के किसी भी मेटेलिक ऑक्साइड्स को बहुत ध्यान से सुनना, बेसिक ऑक्साइड्स भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि जब ये एसिड के साथ रिएक्ट करवाया जाता है तो ये उसका सॉल्ट देता है और वाटर देता है, जो कि एसिड और बेस के रिएक्शन के बिल्कुल बराबर है। इसलिए हम कॉपर ऑक्साइड को बेसिक ऑक्साइड्स का भी नाम देते हैं। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। Now moving to the next topic of the chapter, topic number 2.1.6। अभी तक हमने मेटेलिक ऑक्साइड्स का रिएक्शन करवाया था Acids के साथ, अब हम नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स का रिएक्शन करवाएँगे और वो भी बेस के साथ। और आइए देखते हैं कि मिलता क्या है। चलो, हम ये रिएक्शन पहले भी कर चुके हैं। हमने कार्बन डाइऑक्साइड को कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कार्बन डाइऑक्साइड CO2 को कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ मिलाया था, तो हमें क्या मिला था? लाइम वाटर भी जिसको हम कहते हैं। देखो, आइए मैं आपको वो रिएक्शन दिखा देता हूं कि हमने जब कार्बन डाइऑक्साइड को लाइम वाटर के साथ मिलाया था तो हमें क्या मिला था। ये देखो आप, आप ये देखो, ये है लाइम वाटर, ठीक है, और ये है कार्बन डाइऑक्साइड। जब हमने लाइम वाटर को कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिलाया था, आप देख सकते हो हमें एक व्हाइट कलर का प्रिसिपिटेट मिला था। इसको हम कैल्शियम कार्बोनेट भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? हम कैल्शियम कार्बोनेट भी कहते हैं। और साथ-साथ में हमें वाटर भी मिल जाता है। तो जब हमने लाइम वाटर में कार्बन डाइऑक्साइड मिलाया था, carbon dioxide non metallic oxide है और ये जो लाइम वाटर है ये एक तरीके का बेस है। तो हमने नॉन मेटेलिक ऑक्साइड का रिएक्शन जब बेस के साथ कराया था तो हमें white precipitate plus water as a product मिला था। बिल्कुल यही चीज यहाँ पर दी गई है। यहाँ पर यही तो कहा गया है भाई साहब। यहाँ पर क्या कहा है? कहा है कि जब हम कार्बन डाइऑक्साइड को कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ मिलाते हैं तो होता क्या है, देखो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एक बेस है, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड के साथ क्या करता है, रिएक्ट करता है, जिसकी वजह से हमें सॉल्ट मिलता है। कैल्शियम कार्बोनेट क्या था, वो सॉल्ट ही तो था, और साथ-साथ में वाटर मिलता है। तो since this is similar to the reaction between a base and an acid, again salt और वाटर का मिलना, इसका मतलब यह है कि एसिड और बेस के रिएक्शन की तरह है ये तो, है ना। एसिड और बेस का जब भी हम रिएक्शन करवाते हैं तो हमें क्या मिलता है, हमें मिलता है सॉल्ट, और सॉल्ट के साथ हमें मिलता है वाटर। तो ये वाला रिएक्शन नॉन मेटेलिक ऑक्साइड का रिएक्शन बेस के साथ हमें क्या देता है, सॉल्ट देता है, वाटर देता है। मतलब ये दोनों भी एसिड बेस के रिएक्शन की तरह है। तो बेस हमारे पास पहले ही है, अब हम नॉन मेटेलिक ऑक्साइड को एसिड मान सकते हैं क्या? बिल्कुल मान लेंगे, क्योंकि देखो यहीं पर लिखा गया है, लिखा है कि since this is similar to the reaction between a base and an acid, we can conclude that non-metallic oxides are acidic in nature. देखो भाई साहब, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स को जब हम बेस के साथ रिएक्ट करवाएँगे तो ये मिलता है सॉल्ट और वाटर, एच टू ओ। अब ये वाला जो प्रोडक्ट मिला है ना, ये बिल्कुल एसिड और बेस को भी रिएक्ट कराने पर मिलता है। तो बेस तो हमारे पास पहले से ही है, तो क्या नॉन मेटेलिक ऑक्साइड को हम एक एसिडिक बिहेवियर का केमिकल समझ सकते हैं क्या? हाँ, तभी तो हमें सॉल्ट मिला, तभी तो हमें वाटर मिला। सो, अब तक हमने ये सीख लिया है कि हम बेसेस और Acids के साथ अलग-अलग चीजों का रिएक्शन करवाते हैं तो उनको क्या हमें प्रोडक्ट मिलता है। और आपको जो रिवाइज करने वाली चीज है ना, वो बिल्कुल यही है कि भाई साहब आपको देख लेना है हर एसिड और बेस रिएक्शन का जो जनरल फॉर्मूला है वो क्या है। जैसे एसिड को मेटल के साथ मिलाते हैं तो सॉल्ट मिलता है और हाइड्रोजन गैस मिलता है। ऐसे ही देखो नीचे भी दिया गया है, जब हम कार्बन और हाइड्रोजन कार्बोनेट को एसिड के साथ मिलाते हैं तो हमें क्या मिलता है, देखो जनरल फॉर्मूला नीचे दिया गया है। तो आप देख लेना इन चीजों को, इन चीजों को पढ़ लेना। And it is the time कि अब हम इस चैप्टर के एक अगले और फ्रेश टॉपिक को start. Moving to the next topic of the chapter, topic number 2.2, और इस टॉपिक में हम सीख रहे होंगे what do all acids and all bases have in common. हमने एक चीज देखी है कि भाई साहब जितने भी Acids हैं ना वो सेम तरीके की प्रॉपर्टी दिखाते हैं, और ऐसे ही जितने भी Bases हैं उनकी भी प्रॉपर्टी बिल्कुल सेम होती है। तो Acids के अंदर ऐसा क्या होता है कि वो सेम तरीके की प्रॉपर्टी दिखाते हैं, Bases के अंदर ऐसा क्या होता है कि वो सेम तरीके की प्रॉपर्टी दिखाते हैं, वो हम सीखेंगे इस पर्टिकुलर टॉपिक में। तो कहा गया है कि in section 2.1 we have seen that all acids have similar chemical properties. जो इस पूरे चैप्टर की पहली एक्टिविटी थी उसमें हमने अलग-अलग Acids को अलग-अलग एसिड बेस इंडिकेटर्स में डाला था और सभी तरीके के Acids ने एक जैसा ही कलर चेंज करा था, और वहीं से हमको पता चला था कि जितनी भी Acids हैं उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज बिल्कुल सेम होती है। लेकिन प्रश्न क्या है? प्रश्न ये है कि what leads to this similarity in properties. हमें एक चीज कंफर्म है कि सभी Acids सेम तरीके की केमिकल प्रॉपर्टी दिखाते हैं, लेकिन उनके अंदर ऐसा क्या होता है, कौन सी ऐसी सिमिलैरिटी होती है जिसकी वजह से सभी Acids की प्रॉपर्टी बिल्कुल सेम है। तो आइए इस चीज को हम देखेंगे। We saw in activity 2.3 that all acids generate hydrogen gas on reacting with metals. आप जब एसिड और मेटल के रिएक्शन को देखोगे तो आपको पता चलेगा जब कभी भी हम एसिड को मेटल्स के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो लास्ट में हाइड्रोजन गैस जरूर निकलता है। आइए मैं आपको दिखा भी देता हूं ऊपर ले चलकर कि यहां पर, बिल्कुल यहां पर हमने किया था, हमने यहां पर HCl और जिंक जो कि एक मेटल है, इनका हमने, अ, अपना रिएक्शन करवाया था। तो ये जो गैस निकल रही है ये गैस थी हाइड्रोजन गैस। तो मतलब एसिड का रिएक्शन जब कभी भी आप मेटल्स के साथ कराते हैं हमें एक ही चीज देखने को मिलता है, कौन सा गैस? हाइड्रोजन गैस। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि हाइड्रोजन गैस सभी Acids में कॉमन होता है? यानी Acids जो होते हैं वो एसिड तभी कहलाते हैं जब उनमें से हाइड्रोजन गैस निकले। चलो इस चीज का हम पता लगाएंगे। Let us perform an activity to investigate whether all compounds containing hydrogen are acidic. हम इस चीज का पता लगाएंगे इस एक्टिविटी 2.8 में कि जितने भी चीज हैं जो हाइड्रोजन रिलीज करते हैं क्या वो सभी Acids ही होते हैं क्या? अब इस चीज का पता लगाने के लिए ना आपको करनी पड़ेगी ये एक्टिविटी, एक्टिविटी नंबर 2.8, और एज यूजुअल इसका भी एनिमेशन हमने तैयार किया है। आइए सीखते हैं प्रैक्टिकल एक्टिविटी के साथ कि क्या सभी हाइड्रोजन गैस एग्जिबिट करने वाले कंपाउंड्स एसिडिक ही होते हैं या कुछ और भी वो हो सकते हैं। तो आइए एक्टिविटी से सीखते हैं। मूविंग टू एक्टिविटी नंबर 2.8, और इस एक्टिविटी को करने के लिए ना हमें चार अलग-अलग चीजें चाहिए भाई साहब। हमें पहली चीज चाहिए ग्लूकोज, फिर चाहिए हमने अल्कोहल, फिर हमें चाहिए सल्फ्यूरिक एसिड, और फिर आखिरी में एक और एसिड लेंगे हम, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो ये चार अलग-अलग कंपाउंड्स के सॉल्यूशन आपके सामने मैंने ले लिए हैं। अब क्या करना है भाई साहब, हमें एक लेना है वुडन कॉर्क, ये लकड़ी का कॉर्क होता है। अब इसमें क्या करना है, इसमें हमें लोहे की कील लेनी है, एक तरफ धसा लेना है, फिर दूसरी लोहे की कील लेनी है, उसको भी एक तरफ इसमें गाड़ देना है, जैसे बिल्कुल मैंने यहां पर गाड़ा हुआ है ना, बिल्कुल बिल्कुल इसी तरीके से मेरे दोस्त। अब क्या करना है इसका, अब हम इसको ले चलेंगे एक बीकर में रखने। ये जो चीज देख रहे हो ये है बीकर। बीकर में हमने वो जो, अ, जो आयरन की कील गड़ी हुई जो वुडन कॉर्क थी वो इसके अंदर रख दी है। साथ-साथ में हमने एक सर्किट लगा दिया है। सर्किट में हमने लगाई है बैटरी, बैटरी के बाद हमने इस सर्किट में लगाया है बल्ब ताकि ये जले तो हमें पता चल सके, और एक हमने लगाया है स्विच ताकि ऑन ऑफ हम इसको कर सकें। ठीक है, तो आइए चेक करते हैं। हमें सबसे पहले चेक करना है एसिड डालकर कि क्या अगर हम इस बीकर में एसिड डाल देते हैं तो ये बल्ब जलेगा, क्या एसिड इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। तो इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे HCl। तो आइए इस बीकर में HCl भरते हैं। चलो HCl भर दिया, अब टाइम आ गया है स्विच ऑन करने का। हम जैसे ही स्विच को ऑन करेंगे आप देखोगे बल्ब जल जाएगा, यानी एसिड HCl जो है, जो कि एक तरीके का एसिड है, वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। अब क्यों करता है ये मैं आपको आगे बताता हूं, लेकिन इसके पहले एक और हम एसिड लेते हैं। इस बार हमने लिया सल्फ्यूरिक एसिड यानी H2SO4। फिर से इस बीकर में हम H2SO4 डालेंगे। क्या है ये? ये है H2SO4। अब स्विच ऑन करने की बारी आ गई है। स्विच ऑन करके देखते हैं कि क्या H2SO4 भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है। चलिए ऑन करते हैं। अरे ये तो बल्ब जल गई। जी हाँ, H2SO4 भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है। यानी दो Acids को हमने चेक किया, दोनों Acids इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। अच्छा, अब बारी आ गई है ग्लूकोज की। अब हम इस बीकर में डालेंगे ग्लूकोज। अब देखो हमने ग्लूकोज डाल दिया और अब बारी आ चुकी है इसके, अभी ये ग्लूकोज है आप देख ही रहे हो। अब इस ग्लूकोज को देखते हैं कि क्या ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है। चलो स्विच ऑन करके देखते हैं। हमने ये किया स्विच ऑन, लेकिन बल्ब तो नहीं जला, मतलब ग्लूकोज इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है। क्यों नहीं करता है ये भी आपको मैं बताऊंगा, लेकिन इसके पहले एक और लेते हैं। हमने ले लिया अल्कोहल। अल्कोहल, अच्छा अल्कोहल में लोग कहते हैं कि तेजाब होता है, लेकिन चलिए चेक करते हैं कि क्या अल्कोहल सचमुच एसिडिक मीडियम होता है, क्या सचमुच अल्कोहल को एसिड कंसीडर करते हैं हम। तो भैया इस बीकर में हमने डाल दिया अल्कोहल, और अल्कोहल डालने के बाद हमारा टाइम आ चुका है कि स्विच को ऑन कर दिया जाए। स्विच को ऑन किया गया लेकिन बल्ब नहीं जली। क्या हमारा स्विच खराब है क्या? एक बार फिर चेक कर लेते हैं। अरे नहीं नहीं, बल्ब तो जली ही नहीं भाई साहब, मतलब अल्कोहल इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है। हमने देखे शुरुआत में दो Acids जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते थे, लेकिन बाद में हमने ग्लूकोज और अल्कोहल को भी चेक किया, वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकते। अब इस एक्टिविटी का जो एक्सप्लेनेशन है ना, वो आइए आपको बुक से दिखाते हैं। सो भाई साहब, इस एक्टिविटी से तुमने क्या सीखा? देखो यहां पर लिखा गया है कि the bulb will start glowing in the case of acids. हमने देखा कि जब हमने Acids डाला बीकर में तो बल्ब जल रहा था, ठीक है। But you will observe that glucose and alcohol solutions do not conduct electricity. हमने एक चीज और देखा कि जब हमने उसी बीकर में ग्लूकोज डाला फिर अल्कोहल डाला, इन दोनों केसेस में जो बल्ब है हमारा वो ग्लो नहीं कर रहा था, यानी इलेक्ट्रिसिटी ग्लूकोज और अल्कोहल कंडक्ट नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? देखो लिख रहा है कि glowing of the bulb indicates that there is a flow of electric current. अब अगर कोई बल्ब जलता है तो इसका मतलब क्या है कि इलेक्ट्रिक करंट उस बल्ब से फ्लो हो रही है, ठीक है। The electric current is carried through the acidic solution by ions. हमने जो ऊपर वाली एक्टिविटी देखी, हमने दो Acids को चेक किया और दोनों Acids में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो रही थी। अब ऐसा क्यों हो रहा था? क्योंकि भाई Acids के अंदर पाए जाते हैं आयंस, और आयंस क्या करते हैं? आयंस, देखो आयंस कभी भी पाया जाएगा तो वो सॉल्यूशन के अंदर ही पाया जाता है। तो शुरुआत में हमने क्या लिया था? HCl का सॉल्यूशन लिया था, और फिर जो सल्फ्यूरिक एसिड था उसका सॉल्यूशन लिया था हमने। सॉल्यूशन में ये बल्ब जल रहा था। तो भाई सॉल्यूशन में ऐसा क्या होता है? सॉल्यूशन में होता है आयंस। आयंस क्या काम करते हैं? आयंस इलेक्ट्रिक करंट को उस पूरे सॉल्यूशन में फैलाते हैं, जिससे इलेक्ट्रिक करंट उस सॉल्यूशन में फ्लो कर पाता है। बिल्कुल ऐसा ही हुआ Acids के साथ। हुआ क्या कि जैसे ही हमने, अ, HCl और H2SO4 को उस बीकर में मिलाया तो ये जो आयंस हैं वो एक्टिवेट हो गए। आयंस एक्टिवेट होने की वजह से जो पूरा सॉल्यूशन था, HCl solution और H2SO4 solution, उसमें आयंस फ्लो करने लगे, आयंस फ्लो करने लगे, जिसकी वजह से इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रिसिटी हमारी कंडक्ट हो गई। अब आयंस क्या होते हैं वो भी देखते हैं। लिख रहा है कि भाई साहब acids, acids contain H plus ions. देखो एक चीज हमें पता होना चाहिए कि अगर वो एसिड है, अगर कोई भी चीज एसिड है तो उसके अंदर H plus ion जरूर मौजूद होता है, और पॉजिटिव को हम कहते हैं केटायन और निगेटिव को हम कहते हैं एनायन। आपको पता होना चाहिए। तो आइए अलग-अलग Acids में देखते हैं कि कहां केटायन होता है, कहां एनायन होता है, ठीक है। जैसे एक एसिड है HCl, HCl का जो H है वो क्या है? H plus ion है, यानी वो केटायन है, और जो Cl है वो Cl minus है एक्चुअली, और वो काम करता है एनायन का, यानी निगेटिव डोट है ये। ऐसे ही एक और है HNO3, HNO3 में जो H है वो काम करेगा केटायन का, और NO3 जो है वो काम करेगा एनायन का। ऐसे ही जो H2SO4 है यानी सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड में जो ये H2 है ना, ये काम करेगा H plus ion का जो कि केटायन है, और SO4 जो है वो काम करेगा एनायन का, यानी निगेटिव है। इसीलिए देखो इनके सामने निगेटिव्स दिए गए हैं। अब देख रहे हो Cl minus के बाद निगेटिव दिया है, NO3 के बाद निगेटिव दिया है, SO4 के बाद निगेटिव दिया है। निगेटिव मतलब बताते हैं कि ये एनायन है और पॉजिटिव बताते हैं कि ये केटायन है। Acids में हमेशा एक ही केटायन पाया जाएगा, वो है H plus. अगर H plus नहीं है Acids के पास तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकते। Is it clear? एक और है हमारे पास, ये है CH3COOH, ठीक है। अब देख रहे हो इसमें CH3COO यानी शुरुआत से लेकर यहां तक ये वाले हैं एनायन, सॉरी, हाँ निगेटिव यानी एनायन, और ये जो आखिरी में H बनता है ये है H plus यानी केटायन है ये। तो ऐसे ही आप देख सकते हो कि अलग-अलग Acids में केटायन और एनायन हमें दिख सकते हैं। तो हमेशा जो केटायन होता है Acids के अंदर वो H plus होता है, एनायन कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अच्छा आगे देखते क्या लिखा है कि since the cation present in acids is H plus, this suggest that acids produce hydrogen ions और इन एक्वस सॉल्यूशन। ये एक्वस सॉल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो यहां पर क्या कह रहा है, कह रहा है कि हमने ऊपर जितने भी Acids देखे, चाहे HCl देखे हमने, चाहे HNO3 देखा हमने, H2SO4 देखा हमने, CH3COOH देखा, इन सभी Acids के अंदर हमने एक चीज देखी कि H plus ion ही केटायन का काम कर रहा है। ये देखो यहां भी H plus है, ये देखो यहां भी H plus है, यहां भी H plus है और यहां भी H plus है, तो H plus ही हमारा केटायन का काम कर रहा था, हमने देखा। और ये देखो लिखा है कि this suggest that acids produce hydrogen ions H plus aqueous in solution which are responsible for their acidic properties. Acids ने इलेक्ट्रिसिटी इसलिए कंडक्ट करी क्योंकि Acids के अंदर केटायन के रूप में प्रेजेंट होता है H plus, और जैसे ही Acids को हम सॉल्यूशन के अंदर, देखो H plus ions तभी रिलीज होगा जब वो एसिड सॉल्यूशन बनाया गया है, HCl solution ही H plus ion conduct करेगा और H2SO4 solution ही H plus ions conduct करेगा। तो वही यहां पर लिखा है कि भाई साहब हमने देखा कि जितने भी Acids थे अगर वो सॉल्यूशन में डाले जाते हैं तो उनका H plus ions जो होता है ना प्रोड्यूस होने लगता है, और H plus ions एक बार प्रोड्यूस होने लगा इसका मतलब जो भी केमिकल हमने अंडर डाला है वो एसिडिक प्रॉपर्टी शो कर रहा है और साथ-साथ में इलेक्ट्रिसिटी भी कंडक्ट कर रहा है, ठीक है। अच्छा एक चीज यहां पर और लिखी है नीचे, देखो ल-, क्या लिखा है कि repeat the same activity using alkalis. अच्छा एक चीज आपको मैं बता दूं, बेस और अल्कली इन दोनों में फर्क होता है मेरे दोस्त, ठीक है। आपको यहां पर बोल रहा है कि हमने ऊपर तो Acids डाल के चेक किया कि बल्ब जलता है कि नहीं जलता, अब, अब कुछ अल्कलीज भी डाल के देख लो, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो गया। सेम एक्टिविटी में सोडियम हाइड्रोक्साइड डाल के देखो कि क्या बल्ब जलता है, क्या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के टाइम पे बल्ब जलेगा। चलो मैं तुमको बता दूं, हाँ अल्कलीज हमेशा इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं लेकिन बेस नहीं करता। भाई साहब बेस और अल्कली में फर्क क्या है ये देख लो। बेस के अंदर वाटर नहीं होता, नो वाटर, और अगर उसी में बेस के अंदर अगर हम वाटर मिला दे तो वो बन जाता है हमारा अल्कली, ठीक है। तो जितनी भी अल्कलीज हैं, अल्कली कब बनता है, जब बेस के साथ साथ हम वाटर भी मिला दें। जैसे सोडियम के साथ हमने वाटर मिलाया होगा तब जाकर सोडियम हाइड्रोक्साइड बना, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना। जब हम बेस के साथ वाटर मिला देते हैं तो वो बेस भी जो कि अल्कली कहलाने लगा अब, वो भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर। I hope कि इस पूरे टॉपिक में आपको एक चीज जरूर सीखने को मिली होगी कि Acids के अंदर क्या कॉमन होता है जिसकी वजह से बल्ब यानी इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर सकती है, और Bases के अंदर क्या नहीं होता जिसकी वजह से Bases इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते। और आखिरी में अल्कली, अल्कली इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं क्योंकि अल्कली Bases नहीं होते, वो Bases के साथ अगर वाटर मिलाया जाए तब जाकर बनते हैं अल्कली, और अल्कलीज हमेशा इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं। So this is all about this video. आने वाले टॉपिक्स जैसे ये वाले टॉपिक्स और आने वाले जितने भी टॉपिक्स हैं इस चैप्टर को हम अपने नेक्स्ट पार्ट में आपके लिए लेकर आएंगे। तब तक हमारे चैनल Educational Hix पर बने रहिए, अपना सपोर्ट दिखाते रहिए यार, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करके रखोगे तभी हमारी वीडियोस पहुंच पाएंगे आप तक। सो, ख्याल रखिए अपना, अपनों का। मिलते हैं एक और धमाकेदार सी वीडियो में, तब तक सत श्री अकाल, नमस्कार और जय हिंद।